दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप snapchat में photo kaise khinche सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपने मोबाइल में snapchat एप्लीकेशन को यूज़ करते हो और अगर आप जानना चाहते हो कि snapchat से हम जो है photo kaise click करते हैं, कैसे कैप्चर करते हैं, तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस आपको करना क्या है, सिंपली गाइस आपको अपने मोबाइल में जो है प्ले स्टोर में जाना है और अगर आपने snapchat एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं करा तो प्ले स्टोर से snapchat एप्लीकेशन को आपको जो है डाउनलोड कर लेना है। और इसके बाद गाइस आपको सिंपली प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद snapchat एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। और जैसे आप snapchat ओपन करोगे इसके बाद कुछ इस तरीके से ये जो है snapchat एप्लीकेशन आपकी मोबाइल में ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर गाइस आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पर आप देख सकते हो snapchat एप्लीकेशन में यहाँ पर कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको जो है फ़िल्टर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर इस आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे फ़िल्टर देखने को मिल जाते हैं। जिस भी फ़िल्टर में गाइस आप photo click करना चाहते हो इस तरीके से यहाँ पर आप फ़िल्टर चूज़ कर सकते हो, आपको बहुत सारे फ़िल्टर देखने को मिल जाते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर मैं इस वाले फ़िल्टर में यहाँ पर photo पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर ये आप देख सकते हो यहाँ पर photo कैप्चर हो चुकी है। और इसके बाद गाइस सेव पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये जो है photo आपकी सेव हो जाएगी। इसके बाद इसे आप शेयर भी कर सकते हो। तो गाइस आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आप फ़िल्टर चूज़ करके snapchat में आप जो है बहुत ही कमाल की अपनी फ़ोटोज़ यहाँ पर क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे फ़िल्टर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर गाइस अगर आप जो है यहाँ पर फ्रंट कैमरा करना चाहते हो तो यहाँ से इस ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप अपना कैमरा फ्रंट कैमरा कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से बैक करना चाहते हो तो यहीं से आप बैक कैमरा कर सकते हो। तो इस तरीके से बहुत सारे फ़िल्टर, जिस भी फ़िल्टर में आपको photo click करना है यहाँ से फ़िल्टर चूज़ करने के बाद सिंपली गाइस आपको जो है इस जैसे आप फ़िल्टर बटन पर टैप करोगे इसके बाद यहाँ पर आपका photo क्लिक हो जाएगा और सेव पर क्लिक करने के बाद आपका photo सेव हो जाएगा। तो इस तरीके से snapchat में गाइस आप अपनी photo को खींच सकते हो। और इसके बाद गाइस यहाँ पर इस क्रॉस आइकन पर क्लिक करने के बाद जैसे आप इस आइकन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपने जितनी भी फ़ोटोज़ खींची है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो इस तरीके से snapchat में आप photo खींच सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।